Hello friends, welcome back to my YouTube channel Raftaar study. तो आज हम इस वीडियो में करेंगे circular flow of national income. Previous video में हमने बहुत अच्छे से National Income को समझा था, जिसमें मैंने डोमेस्टिक इनकम और National Income को डिफ्रेंशिएट करके भी बताया था कि National Income ओवरऑल होता क्या है। तो आज हम इस वीडियो में अच्छे से समझेंगे कि circular flow of national income होता क्या है। बेसिकली हमने circular flow of income अपने चैप्टर फर्स्ट में पढ़ा था कि circular flow of income कैसे होता है। तो देखिए सेम है जैसे circular flow of income जो हमारा चैप्टर नंबर फर्स्ट में पढ़ा था, सेम एज हमारा यहाँ पे भी है, बट बस एक वर्ड आ गया यहाँ पे National Income. National Income होता क्या है, जो कि हम अपने प्रीवियस वीडियो में बहुत अच्छे से समझ चुके हैं चुके हैं। तो आपको उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उससे अच्छे से आपको पूरी वीडियो यूट्यूब पर नहीं मिलेगा उस वीडियो, क्योंकि मैंने उसमें डोमेस्टिक इनकम और National Income दोनों को बहुत अच्छे से एग्जाम्पल के थ्रू मैंने एलोबरेट किया है। तो आइए टाइम वेस्ट बिना विदाउट टाइम वेस्ट किए हुए हम circular flow of national income को समझते हैं। तो देखिए पहले National Income होता क्या है ये भी हम समझ लेते हैं, शॉर्ट डेफिनेशन है मैं बता देता हूँ। National Income सम टोटल होता है फैक्टर इनकम का, जो कि एक नॉर्मल रेसिडेंट के द्वारा एक कंट्री में रह करके एक लेखा वर्ष के दौरान मीन्स एन एन अकाउंटिंग ईयर उसको अर्न किया जाता है, that is called national income. तो अब देखिए यहाँ पे लिप्से ने, देखो यहाँ पे लिप्से जो एक इकोनॉमिस्ट थे उन्होंने ये डिफाइन किया है, लिप्से के द्वारा ये डिफाइन किया गया है हमारा, ठीक है ना। तो देखिए समझते हैं क्या है। Lipsey define the circular flow of income, the flow of payment. देखिए the flow of payment from the domestic household to domestic firm. ये फ्लो ऑफ पेमेंट है जो कि डोमेस्टिक हाउस होल्ड को पे, पे, पेमेंट करके हाउस होल्ड से वो कहाँ जाता है, डोमेस्टिक फर्म तक एंड बैक अगेन। मतलब हाउस होल्ड को जो पेमेंट किया जाता है वो बैक हो करके दोबारा से और डोमेस्टिक फर्म तक आ जाता है। National income and expenditure flow in circular manner. जो National Income होता है और जो एक्सपेंडिचर होता है वो एक सिस्टमेटिक मैनर में होता है। इन एनी इकोनॉमी, कोई भी जो इकोनॉमी है, both commodity and factor of production are constantly being exchange for money. देखिए कोई भी इकोनॉमी हो, यहाँ पे बोल रखा है, देखिए यहाँ पे इन एनी इकोनॉमी, कोई भी इकोनॉमी हो, both commodity and factor of productions are constantly being exchange for money. एक दूसरे ये एक्सचेंज करते रहते हैं फॉर द प्रोडक्ट या फिर फॉर द मनी बोल रखा है यहाँ पे। देखिए समझ समझाता हूँ मैं बहुत अच्छे से। क्या एक हाउस होल्ड है, देखिए यहाँ पे बोल रखा है अच्छे से, मैं एक बार और अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूँ आपको, ठीक है। देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ बोल रखा है ना, इन एनी इकोनॉमी, कोई भी इकोनॉमी हो, both commodity and factor of production. Factor of production को आप जानते हैं लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर। तो लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर हैं वो अपने फैक्टर सर्विसेज को देते हैं, देन उसके बदले में क्या प्राप्त करते हैं, फैक्टर पेमेंट प्राप्त करते हैं। मीन्स फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन देंगे हम तो फैक्टर ऑफ रिवॉर्ड मिलेगा उसके बारे में, उसके बदले में हमको फैक्टर ऑफ रिवॉर्ड मिलता है, जो कि बोल रखा है constantly being exchange for money, पैसों के लिए इनको एक्सचेंज किया जाता है। जैसे मान लीजिए हम लोग ही हैं, हम लोग किसी काम को करते हैं तो उसके बदले में हम क्या लेते हैं, उसके बदले में हम मनी लेते हैं, ताकि हम अपने किसको, अपने जो हमारे जो इच्छाएँ हैं उनको हम क्या कर सकें, संतुष्ट कर सकें, सेटिस्फाई कर सकें। With the, with the help of the various types के जो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट होते हैं उनके लिए तो हम पैसा कमाते हैं किसी चीज़ को खरीदने के लिए, ठीक है। तो देखिए हाउस होल्ड के द्वारा पैसा कमाया जाता है और वो पैसा लौट करके किसके पास आ जाता है, बैक अगेन बोल रखा है डोमेस्टिक फर्म के पास। उसी को circular flow of income बोला गया है। क्योंकि प्रीवियस हमने जो चैप्टर में अपना चैप्टर नंबर फर्स्ट में पढ़ा था तो वहाँ पे भी यही डेफिनेशन पढ़ी थी कि जो हाउस होल्ड होता है वो पैसा अर्न करता है फैक्ट्री में जा करके, और फैक्ट्री के बदले और काम के बदले में उसको जो पैसा मिलता है वो उसको कमोडिटी में खर्च कर देता है और वही पैसा दोबारा फर्म के पास आ जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा circular flow of national income, ठीक है। आगे बात करें हम तो circular flow of national income में कुछ टर्म्स हैं, देखिए क्या है वो। एक बोल रखा है सिंपल इकोनॉमी, सिंपल इकोनॉमी होती है एक तो, ठीक है। एक होता है two sector economy. Two sector economy में देखिए सिंपल इकोनॉमी में, सिंपल इकोनॉमी मीन्स तो होता ही नहीं है कुछ, समझिए सिंपल इकोनॉमी मीन्स टू सेक्टर इकोनॉमी ही है, ठीक है। तो टू सेक्टर मॉडल में क्या है, यहाँ पे मॉडल समझिएगा। टू सेक्टर मॉडल में आ जाता है हमारा Y equal to C plus I, means Y denote by, Y जो डिनोट कर रहा है वो इनकम को कर रहा है। तो इनकम जब निकाली जाती है, National Income मतलब इनकम ही है, तो जो इनकम निकाली जाती है टू सेक्टर मॉडल में तो consumption plus investment, C plus I कर दिया जाता है, तो कंजप्शन प्लस इन्वेस्टमेंट कर दिया जाता है टू सेक्टर इकोनॉमी में, तो National Income कैलकुलेट हो जाता है। वहीं यदि हम बात करें थ्री सेक्टर इकोनॉमी में तो Y equal to C plus I plus G, means income यदि हम निकाली, निकाला जाएगा तो consumption plus investment plus government expenditure, यहाँ पे एक्सपेंडिचर से मतलब है, ठीक है, C for consumption expenditure, I for investment expenditure. यहाँ बात करूँ मैं तो C for consumption expenditure, investment expenditure, government expenditure, यहाँ पे सिर्फ गवर्नमेंट और आ जाता है, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट और हो जाता है, ठीक है। और वहीं यदि हम फोर सेक्टर इकोनॉमी की बात करें, जिसको हम लोग ओपन इकोनॉमी भी बोलते हैं, देखिए थ्री सेक्टर इकोनॉमी तक था और थ्री सेक्टर इकोनॉमी तक तो क्लोज इकोनॉमी था, बट आफ्टर बोल सकते हैं थ्री सेक्टर इकोनॉमी के बाद जो आया फोर सेक्टर इकोनॉमी, उसको हम लोग ओपन इकोनॉमी भी बोलते हैं।
तो इसका हो जाता है Y equal to consumption expenditure, investment expenditure, government expenditure और एक्स माइनस एम का मतलब हो जाता है एक्सपोर्ट माइनस इम्पोर्ट। इन इससे निकल जाता है हमारा नेट एक्सपोर्ट कि हमने कितना बाहर से मंगाया है और कितना अपने यहाँ से सेंड भेजा गया है। ठीक है, the concept of circular, circular flow so clearly, जो कॉन्सेप्ट है सर्कुलर फ्लो का वो क्लियरली दिखाता है whether the economy is working efficiently और whether there is any disequilibrium is its working. देखिए circular flow of income है वो अच्छे तरीके से हमको बताता है। पहले देखो हम circular flow of income पढ़ते ही क्यों हैं, सबसे पहले क्वेश्चन तो यही अराइज होता है ना कि हमको circular flow of income पढ़ने की ज़रूरत क्यों पड़ रही है। तो ज़रूरत का आंसर भी यही है कि whether the economy is working efficiently, there is any disequilibrium in its working, कि क्या कोई अर्थव्यवस्था है जो इकोनॉमी है क्या अच्छे से इफिशिएंट तरीके से वर्क कर रही है कि नहीं कर रही है, इसको जान, जानने के लिए। और यदि नहीं कर पा रही है तो what kind of reason, reason क्या है उसके डिसइक्विलिब्रियम का बता रखा है, असंतुलन का, उसके डिसइक्विलिब्रियम का क्या ऐसा रीजन है जिसकी वजह से जो circular flow of income है या फिर जो इकोनॉमी है वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पा रही है। It help, it also help in restoring equilibrium. और circular flow of income है ये हमारी मदद भी करता है किसको, इक्विलिब्रियम की सिचुएशन को, कंडीशन को लाने के लिए कि ऐसा क्या किया जाए कि जो इक-, जो इकोनॉमी हमारी जो डिसइक्विलिब्रियम पर है वो इक्विलिब्रियम पर दोबारा आ सके। इसलिए बोल रखा है यहाँ पे it also help in restoring equilibrium, equilibrium को दोबारा रीस्टोर करने के लिए जो कि डिसइक्विलिब्रियम की सिचुएशन तक चली गई है। अब इनको ठीक कैसे किया जाता है, ये जितने भी हमारे सेक्टर्स हैं इनके द्वारा डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के परफॉर्मेंस दिखा करके करके इन National Income को इक्विलिब्रियम पर लाया जा सकता है। यदि कंजप्शन एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो रहा है तो क्या करना चाहिए, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो रहा है और गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर ज़्यादा कर रही है कि एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा है कि इंपोर्ट ज़्यादा हो रहा है, इन सभी जो टर्म्स हैं उनके द्वारा ही हम इक्विलिब्रियम पर किसी भी इकोनॉमी को ला सकते हैं। इन फोर सेक्टर मॉडल को मत भूलिएगा क्योंकि आने वाले चैप्टर्स में हम जब एग्रीगेट डिमांड पढ़ेंगे तो इसी को पढ़ेंगे, क्योंकि एग्रीगेट डिमांड का जो कंपोनेंट है वो भी हमारा यही है फोर सेक्टर इकोनॉमी का, Y equal to C plus I plus G plus X minus M. Hope so ये वीडियो आपको क्लियर होगी। ए, किसी भी प्रकार का डाउट होता है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में जा करके कमेंट कर सकते हैं। इस, अ, वीडियो की जो पीडीएफ है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you.